इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 25 जुलाई 2023 विश्वास की खोशना मैं खोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारन और अलोकिक हूँ मैं खोशना करता हूँ कि मैं जीवित हूँ, मैं फलता फूलता हूँ मेरे रास्ते में आने वाली हर कठिनाई के बावजूद मैं सम्रिध हूँ मुझे पता है कि हर जटका वापसी के लिए एक तैयारी है मैं स्थिर नहीं होता या अपने सपनों को नहीं छोड़ता या जहां मैं हूँ वहां बस जाता नहीं हूँ मुझे पता है कि ईश्वर की कृपा का एक स्पर्ष सब कुछ बदल देता है मैं आशिरवाद के एक वर्ष और संपन होने वाले वर्ष के लिए तैयार हूँ यह मेरी घोशना है दिवे स्वास्त की स्विकारोती मैं जिवन्त जल की नदियों के किनारे लगाया गया वर्ष हूँ मैं स्वास्त में सम्रिद हूँ मैं मेरे पत्ते फल फूल रहे हैं और हरे हैं जीवन और स्वास्त से भरपूर जिवन्त सम्रिद सफल और फलदाई मैं इश्वर की महिमा प्रसारित करता हूँ हालेलुया मेरे पास वह होगा जो मैं कहूँगा येश्व के नाम में योहन चौदा तेरा मैं मजबूत हूँ मैं स्वस्त हूँ मैं धन्य हूँ मैं धनी हूँ मैं शक्तिशाली हूँ मैं अभिश्यक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रीय हूँ, मैं इश्वर और मानवजाती का कृपा पात्र हूँ, मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ. मैं अपने प्रभु के दरबार में ताड के पेड की तरे फलता फूलता हूँ. मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फ़लुतपन करता हूँ. मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ. मैं बुड़ापे में भी ताजा और फलता फूलता रहूंगा मेरा पता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वे येश्यू के नाम में सम्रिद होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येश्यू के नाम में काम कर रही है मैं मसी येश्यू में हर आध्यात में का अशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते है मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतरमन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश दीता है और मेरा शरीर पालन करता है येश्यू के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त है मैं अपने शरीर के हर वेवरण के लिए जीवन बोलता हूँ, मैं अपने मनुभाव से बात करता हूँ, परिपून बनो, मसी के मनुभाव की तरह है, और मैं तुम्हें परमेश्वर के वचन से संड्रेखितोने की आग्या देता हूँ, मैं अपने सनायों और नसों से जीवन बोलता हूँ, मैं अपने मास पेशियों और सनायों बन्दन को ताकत बोलता हूँ, मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ, मैं अपने फेफ़णों और उत्तकों से सामाने वेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपाद बनाए रखने के लिए बात करता हूँ, मैं अ पूरे उपरी और निचले अंगुतकश रूप से कारे करते हैं, मेरी आखें सपश रूप से और पूरी तरीके से देखती हैं, और मेरे कान काम करते हैं पहतरीन, मेरे तुछा एक नवजाच शिशु और इश्वर की सुन्दरता की तरह चिकनी और स्वस्त है, मेरे बालों के रोम कस गए हैं, मैं अपने बालों को इस्तिर रहने की आग्या देता हूं, और जहां व्रद्दी के आवशक्ता होती हैं, मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूं, मेरे दाथ, मसूरे, जबडे की हड़ियां, और तंत्री का और रक्त की आपूर्ती, सभी स्वस्त मजब परिपूर्ण हैं, मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांसमीटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जस्से में हैं, और अपने कार्यों को सामाने रूप से निश्पादित कर रहे हैं, मेरा पाचन तंतर निगले गए सभी खाद्दे प्रदार्तों को पचाने, और आत्मसाथ करने में सक्षम हैं, और चया पचया अप्शिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सरजित होते हैं, मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितलता, गपशप, आलस्य, आधिक नींद, सुस्ती और बाद्देकारी खरीदारी में सभी प्रकार के वेसन हों, जैसे शरा वेसा ही मैं, इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है, वे मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इसलिए खादे प्रदार्तों, धूल, जानवरों, आदी अलर्जी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं है, इश्वर ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है, मेरा प्रजन अंत्र प्रयाप्त मात्रा में और अच्छी गती शिलता वले शुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रहा है, मेरा प्रजन अंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है, जनम तक ब्रून की रक्षा और पोशन कर रहा है, मेरे शरीर का हर अंग, हर कोशिका पून्ता में कारे करता है जिसके लिए ईश्वर ने इसे कारे करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रती को येश्यू के नाम में मना करता हूं आमेन मेरा संपूर मानाव शरी रचना विज्ञान जया पचे और शरीर क्रिया विज्ञान मसी येशु में परिपूर्ण है महिमा, हालेलुया, आमेन पता ईश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पत्र ईश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है, मैं जानता हूँ पवित्र आत्मा ईश्वर मुझे प्यार करता है मैं जानता हूँ कि मैं जानता हूँ शलोम